Hello friends, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे modern history से REVOLT OF 1857। गाइस अगर मैं वन वर्ड में डिस्क्राइब करूँ REVOLT OF 1857 को, तो देखिए गाइस, यहाँ पर एक्सप्लोटेशन इतना ज़्यादा बढ़ चुका होता है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कि अब इन लोगों को बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है। और मेनली कॉज कौन-कौन से थे वो हम देखेंगे। यहाँ पर एक पहले ओवरव्यू ले लेते हैं, फिर मैं वन बाय वन आपको अच्छे से बताऊँगा। फर्स्ट देखते हैं, एक राइफल इंट्रोड्यूस करी गई थी, ये इसको कहा जाता है 1853 पैटर्न राइफल। और ये राइफल को चलाने से पहले जो कार्टेज होती है इसको मुंह से छीलना पड़ता था और इसमें फैट लगा होता था काउ एंड पिग का। अब काउ आप सब जानते हैं हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा मान्यता है, और जो पिग है वो मुस्लिम धर्म में हराम है, मतलब अच्छा नहीं माना जाता इसको, अ, मुंह लगाना, जैसे आप इस तरह से समझ सकते हैं। तो काउ और पिग को हिंदू और जो मुस्लिम से वो बिल्कुल भी सही नहीं समझते थे कि इस राइफल पे जो फैट लगा हुआ था, तो इसको लेकर एक ये मेन हम कॉज देखेंगे और ये एक तरह का रिलीजियस कॉज है, मैं अभी आपको अच्छे से बताऊंगा। सेकंड पॉइंट देखते हैं डिस्क्रिमिनेशन। अब यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन होता था, सोल्जर्स को लेकर भी डिस्क्रिमिनेशन था, और सबसे बड़ा डिस्क्रिमिनेशन था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, गोरे और काले में भेद। मतलब यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स थे वो अपने आप को सुपीरियर समझते थे कि हम गोरे लोग हैं, हमारे को आप लोग पूजिए या फिर हमारा हर काम कीजिए। तो इस तरह का जो एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था वो भी कहीं ना कहीं एक हम लोगों को मजबूर करता था कि हम इनके अगेंस्ट कोई एक्शन लें और इनको यहाँ से भगाएं। और एक सबसे बड़ा डिस्क्रिमिनेशन था सोल्जर्स में। अब सोल्जर्स हमारे इंडियन के कुछ सोल्जर्स ब्रिटिशर्स के अंडर वर्क करते थे। मान के चलिए कि यहाँ पर एक्स पर्सन है, ये यूरोपियन सोल्जर है, और एक जो वाई पर्सन है ये इंडियन सोल्जर है। अब इनको सेम सैलरी नहीं मिल रही, सेम रैंक पे ये वर्क कर रहे हैं, सेम सैलरी ऑफर नहीं करी जा रही। साथ साथ मान के चलिए कि अगर 10 साल हो गए इनको यहाँ पर काम करते हुए, जो ब्रिटिशर्स या फिर यूरोपियन सोल्जर होगा ये, अ, पहुंच जाएगा अच्छे खासे रैंक पे, अ, लेफ्टिनेंट तक पहुंच जाएगा, और जो हमारे इंडियन सोल्जर्स थे वो मैक्सिमम सूबेदार की पोस्ट तक जाते थे। तो कहीं ना कहीं ये डिस्क्रिमिनेशन हमें फेस करने को मिलता था। और उसके बाद यहाँ पर पॉलिसीज़, अब ऐसी पॉलिसीज़ इन्होंने बना दी कि उस टाइम लगा कि ये पॉलिसीज़ बहुत ख़तरनाक है। जैसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स तो वाकई ख़तरनाक थी, सब्सिडरी अलायंस हम पहले एक दो बार डिस्कस कर चुके हैं, मैसूर वार में हमने डिस्कस करी थी, बट फिर भी मैं बताऊंगा यहाँ पर सब्सिडरी अलायंस के थ्रू ये किस तरह से, अ, वर्क करते थे या किस तरह से रूल करते थे। उसके बाद, अ, फोर्सफुली कन्वर्ट करवाते थे हिंदूज़ और मुस्लिम्स को क्रिश्चियंस में, ये 1813 के बाद ज़्यादा होने लगा था। उसके बाद सोशल रिफॉर्म्स हम यहाँ पर कवर करेंगे। सोशल रिफॉर्म्स बोले तो हिंदू मैरिज, जो हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट था वो इंट्रोड्यूस करा गया था लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। उस टाइम लगता था कि ये गलत है, अब ये जो, अ, हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट लाया गया है, ये भी एक तरह से हम लोगों को इनडायरेक्टली वे में कन्वर्ट करा जा रहा है हिंदू से क्रिश्चियंस की ओर, क्योंकि उस टाइम कहीं ना कहीं हम लोगों की प्रथा में था ये कि जो विडोज़ हैं वो दोबारा से शादी नहीं करेंगी, क्योंकि इससे पहले कुछ समय पहले ही सती प्रथा का ख़त्म करा गया था राजा राम मोहन राय एंड लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। तो अभी हम सती प्रथा का शोक मना रहे थे कि सती प्रथा को ख़त्म कर दिया हमारे धर्म, जो हिंदू धर्म है उस उसमें से, और साथ साथ एक जो विडो मैरिज एक्ट भी ला दिया गया। तो हमारे लोगों का जो गुस्सा है वो सातवें आसमान पे पहुंच गया कि ये हमारे रिलीजियस मैटर में भी इंटरफेयर करने लग गए हैं। और अब वन बाय वन अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला है पॉलिटिकल कॉज। अब देखिएगा इस पॉलिटिकल कॉज में फर्स्ट पॉइंट है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। अब डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आया कहाँ से? देखिए यहाँ पर मराठास का जो एरिया था, मैंने आपको पिछले सेशन में कवर कराया था मराठास, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। मराठास के जो पेशवा थे, एंग्लो मराठा वार के बाद ब्रिटिशर्स ने इनको मजबूर किया कि आप कानपुर के एरिया में जाकर रहिए, बिठूर नाम की जगह थी। अब मराठास को यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स के अंडर रूल कर रहे थे मराठास वाला एरिया, उनका नाम था यहाँ पर अप्पा साहिब। अब अप्पा साहिब की डेथ के बाद जो अप्पा साहिब है उनके कोई बेटे नहीं होते, तो यहाँ पर कोई वारिस नहीं है कि जो नेक्स्ट रूल कर सके। हालांकि ये ब्रिटिशर्स के अंडर ही चल रहा है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को। लेकिन अप्पा साहिब की डेथ के बाद जो महाराष्ट्र की या फिर बॉम्बे की प्रेसिडेंसी संभाल रहे होते हैं, इनका नाम होता है जॉर्ज क्लर्क। ये एक लेटर लिखते हैं और उस time governor general of India होते हैं लॉर्ड डलहौजी। गाइस ये जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया है ये मैं आपको एक बार बता देता हूँ क्योंकि मैंने ये चैप्टर बीच में मिस किया है और ये आपका चैप्टर polity में कवर हो जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखिए 1773 का जो एक्ट पास हुआ था जब ब्रिटिशर्स ने बंगाल को ऑक्यूपाइड किया था battle of Plassey, battle of Buxar के बाद, तो यहाँ पर जो ब्रिटिश क्राउन है उन्होंने परमिशन दी थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, ठीक है, कि आप यहाँ पर ट्रेड के साथ साथ पॉलिटिकल अफेयर मतलब राज करने का भी यहाँ पर जो मतलब एक तरह से अथॉरिटी हम आपको देते हैं। और 1773 के एक्ट में आया कि ये जो पोस्ट होगी जो बंगाल को यहाँ पर बंगाल को संभालेगी या बंगाल पे रूल करेगी, इसको कहा जाएगा गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। इससे पहले खुद से एक ड्यूअल गवर्नमेंट सिस्टम ये चला, चला इन्होंने चलाया हुआ था और वो पोस्ट थी गवर्नर ऑफ बंगाल। मैं आपको नेक्स्ट या फिर फिर कभी डिस्कस करवाऊंगा अच्छे से। अब जब इंडिया पूरे इंडिया को ये एनेक्स कर लेते हैं तो ये पोस्ट बदल जाती है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया।
और 1857 के रिवॉल्ट के बाद ये पोस्ट बदल जाती है वाइसरॉय में, जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सारे राइट छीन लिए जाते हैं और डायरेक्ट रूल चला जाता है क्राउन, मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास, तो वाइसरॉय की पोस्ट आ जाती है। ठीक है गाइस, तो आपने याद रखना है लॉर्ड डलहौजी जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, ये 1748 से लेकर 1756 तक ये इन्होंने अपना ऐसा गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का जो एक मतलब काफ़ी अच्छे से रूल करा। अच्छे से तो नहीं रूल करा, मैं यहाँ पर कहूँगा कि सबसे ज़्यादा इन्हीं की पॉलिसीज़ को लेकर ये रिवॉल्ट हमें देखने को मिला। हालांकि इन्होंने डेवलपमेंट बहुत करी और एक चीज़ इन्होंने अच्छी करी थी, हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट, मैं भी आके बताऊंगा आपको। चलिए, तो मैं आपको बता रहा था कि अप्पा साहिब की डेथ के बाद जो जॉर्ज क्लर्क क्लर्क हैं उन्होंने एक लेटर लिखी लॉर्ड डलहौजी को कि अब जो महाराष्ट्र वाला एरिया है जिसको सतारा कहा जाता था पहले, अब क्या करें इसका, यहाँ पर तो कोई रूलर ही नहीं है इसको संभालने के लिए क्योंकि अप्पा साहिब की डेथ हो चुकी है। तो लॉर्ड डलहौजी इंट्रोड्यूस करते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। अब इसमें क्या लिखा हुआ था, कोई भी राजा है अगर उसका खुद का बेटा नहीं है, वो ना तो किसी भाई का, बहन का या कहीं से भी अडॉप्ट करके उसको राजा नहीं बना सकता। मतलब यहाँ पर राजा का बेटा ही राजा बनेगा, अदरवाइज ये सारा का सारा जो अंपायर है वो ब्रिटिशर्स ऑक्यूपाई कर लेंगे। और फर्स्ट एरिया कौन सा था जो ब्रिटिशर्स ने ऑक्यूपाई करा था, सतारा। याद रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं जो पॉलिटिकल कॉज हमें देखने को मिला, अवध का एनेक्सेशन। अब अवध में ब्रिटिशर्स के ही अंडर एक पर्सन रूल कर रहे थे, इनका नाम था वाजिद अली शाह। अब वाजिद अली शाह के ऊपर इन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया क्योंकि अवध का एनेक्सेशन करना है। अवध आज की डेट में ये लखनऊ वाला रीजन है, इसको अवध कहा जाता था। तो इल्ज़ाम लगाया कि आप यहाँ पर अच्छे से रूल नहीं कर रहे, तो ये एरिया आप हमें दे दीजिए या फिर यहाँ पर हम एनेक्स करेंगे। तो ये इन पर इल्ज़ाम लगाकर अवध का एरिया एनेक्स कर लिया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा। और उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट इकोनॉमिकल कॉज। अब देखिए गाइस, इकोनॉमिकल कॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूँ, फिर मैं बताऊंगा मेन मेन क्या क्या कॉज थे। सबसे पहला जो कॉज था, यहाँ पर जो मिडल क्लास के लोग थे या फिर जो लो मिडिल क्लास के लोग थे, उनको अनएम्प्लॉयड कर दिया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा। अब अनएम्प्लॉयड कैसे हुए थे ब्रिटिश ब्रिटिशर्स के द्वारा? अब ब्रिटिशर्स क्या करते थे, यहाँ से रॉ मटेरियल लेते थे और इंग्लैंड ले जाते थे और इंग्लैंड में जाकर ये रॉ मटेरियल से मैन्युफैक्चरिंग करते थे और वहाँ पर सेल करते थे। तो जब ये रॉ मटेरियल यहाँ से परचेज करते थे तो इंडियन लोगों के पास बहुत सारे बुलियंस इकट्ठे होने शुरू हो गए थे।
अब बुलियंस की अगर मात्रा बढ़ जाएगी तो इंडियंस अमीर हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो रानी होती है, क्वीन होती है, वो कहती हैं कि नहीं ये तो गलत हो रहा है, अब भाई ऐसा तो हो, ऐसा होगा तो ये इंडियंस अमीर हो जाएंगे कहीं ना कहीं। तो इन्होंने कहा कि जो रॉ मटेरियल अगर आप इंडिया से लेकर आ रहे हो तो इंडिया के लोगों को ही मैन्युफैक्चरिंग करके गुड सेल करो, चाहे वो फोर्सफुली करो, चाहे कन्विंस करो, चाहे जैसे मर्जी करो। तो मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए कि यहाँ पर टेन रुपीज़ का इन्होंने रॉ मटेरियल परचेज करा, कॉटन का रॉ मटेरियल परचेज करा और इसको अच्छे से मैन्युफैक्चरिंग करा और शर्ट बना दिया और इस शर्ट को इंडिया के लोगों को ही बेच दिया हंड्रेड रुपीज़ में। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दस रुपये का रॉ मटेरियल और यहाँ पर कुछ मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी आई होगी और उसको ठीक सौ रुपये में बेच दिया। और यहाँ पर जो लोग पहले हैंडमेड या फिर क्राफ्ट्समैन थे जो वो वर्क कर रहे थे, वो यहाँ पर बेरोजगार हो जाते हैं और इस बेरोजगारी का जो गुस्सा है वो कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स को देखना पड़ता है और ये जो रिवॉल्ट में ये गुस्सा इनको देखना पड़ा। और सेकंड यहाँ पर सबसे बड़ा रीज़न था फार्मर्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ये टैक्स लगा देते हैं, लाइक लाइक एज जैसे परमानेंट सेटलमेंट हम यहाँ पर अच्छे से कवर करेंगे। जो रिफॉर्म्स और सेटलमेंट्स और जो मूवमेंट्स है ना, ये मैं अलग से डिस्कस करूँगा आपको। और उसके बाद रियोटवारी सेटलमेंट थी एक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रियोटवारी सेटलमेंट। उसके बाद एक थी महालवारी सेटलमेंट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो सेटलमेंट्स वाले टॉपिक हैं ये मैं आपको नेक्स्ट या फिर अच्छे से इसको डिस्कस करूंगा जितने भी मूवमेंट्स वाले टॉपिक हैं। और उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं सोशल कॉज। अब सोशल कॉज में सबसे पहला पॉइंट जो आपको याद रखना है, सती प्रथा को इन्होंने इंट्रोड्यूस करा। अब जब सती प्रथा को लेकर आए थे, वैसे इसको लेकर आए थे राजा राम मोहन राय एंड विलियम बेंटिक, और ये प्रथा बिल्कुल सही थी, इसको हटाया गया, लेकिन उस टाइम लोगों को लगा कि हिंदू धर्म जो है इसको ख़त्म कर दिया जाएगा और धीरे धीरे क्रिश्चियन धर्म, सॉरी क्रिश्चियन जो धर्म है उसको हम लोगों को अडॉप्ट करने के लिए फोर्सफुली या फिर इनडायरेक्टली वे में कन्विंस करा जा रहा है। एंड नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है विडो रीमैरिज एक्ट, और इसको इंट्रोड्यूस किसने करा था? लॉर्ड डलहौजी ने। और जब ये एक्ट आया, अच्छा एक क्वेश्चन आ, आ जाता है कई बार, विडो रीमैरिज एक्ट को किस कौन सही मानता था? तो आपने नाम याद रखना है ईश्वर चंद विद्यासागर। मैं यहाँ लिख देता हूँ ईश्वर चंद विद्यासागर।
उसके बाद रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन भी एक सबसे बड़ा सोशल कॉज था, जो गोरे और काले में ये भेद करते थे और अपने आप को बहुत ज़्यादा सुपीरियर समझते थे। कहीं ना कहीं इंफीरियर एक कॉम्प्लेक्स हमें देखने को मिलता था हिंदू, सॉरी जो इंडियंस थे, इवन यहाँ पर सभी धर्म रहते थे तो हिंदू धर्म तो नहीं यहाँ पर कहूँगा, इंडियंस, इंडियंस और जो जो फॉरेन से ब्रिटिशर्स थे उनके बीच में कहीं ना कहीं ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हमें देखने को मिलता था। और सबसे बड़ा यहाँ पर क्या देखने को मिला, क्रिश्चियन मिशनरीज। ये 1813 में हमारे भारत में इनका आना ज़्यादा हुआ और ये कन्वर्ट करवाना इन्होंने शुरू करा। मेनली ये हिंदू और मुस्लिम्स को टारगेट करते थे क्रिश्चियन धर्म कन्वर्ट करने में। और एजुकेशन पर्पस में इन्होंने, अकबर ने इंट्रोड्यूस करी थी पर्शियन लैंग्वेज। धीरे धीरे इन्होंने इंग्लिश को पहले लागू किया कोर्ट्स में, लेकिन फिर इन्होंने इंग्लिश को पूर्ण तरीके से लागू किया और ये भी एक मेजर कॉज हुआ। उसके बाद देखते हैं रिलीजियस रिफॉर्म्स। रिलीजियस रिफॉर्म मैं बता चुका हूँ आपको, लाइक जैसे कन्वर्ट करते थे और काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगाते थे मॉस्क्यूज एंड टेम्पल्स में। तो जो इंडियंस हैं उनको लगता था कि ये हमारे धर्म में इसलिए टैक्स लगा रहे हैं कि ये चाहते हैं कि हम इनके धर्म को अपना लें। और उसके बाद जो नेक्स्ट है मिलिट्री कोज, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। देखो सबसे इम्पॉर्टेंट मैं इसलिए इसको कह रहा हूँ क्योंकि ये सबसे ज़्यादा जो रिवोल्ट हुए थे, मतलब 1857 के रिवोल्ट हुए थे, सबसे बड़ा रीज़न मिलिट्री कोज ही था। अब इसको पहले समझते हैं अच्छे से। एक मैं आपको बता बता रहा था पहले डिस्क्रिमिनेशन, जो सोल्जर्स होते थे हमारे उनको यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता था, सेम सैलरी नहीं मिलती थी और कभी भी अच्छा रैंक नहीं मिल पाया, मतलब 10 साल के बाद या 20 साल के बाद भी एक जस्ट सूबेदार की पोस्ट तक आप अपॉइंट किए जाते थे। और एक सबसे बड़ा यहाँ पर पॉइंट आपको याद रखना है, या आप रिलीजियस कॉज में याद रख सकते हो या फिर आप यहाँ पर मिलिट्री कॉज में याद रख सकते हो। अब जो हिंदूज हैं इनको बाहर भेजा जाता था फॉरेन वॉर लड़ने के लिए, और हिंदू धर्म में एक मान्यता थी कि अगर आप अपना देश छोड़कर समुंदर पार कर कर जाएंगे तो आप अपने धर्म के खिलाफ जा रहे हैं या फिर आप आ, मतलब अपने धर्म को भूल रहे हैं। तो एक तो ये मान्यता थी। अगर मान मान लीजिए कि यहाँ पर कोई पर्सन चला भी जाता था समुंदर को पार करके, तो उसको लगता था कि भाई मुझे अच्छी खासी सैलरी देंगे। जैसे यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स थे या फिर जो यूरोपियंस थे उनको बाहर भेजा जाता था तो उनको इंडिया की सैलरी भी मिलती थी और फॉरेन के अलाउंसेस भी मिलते थे, मतलब फॉरेन की सैलरी भी अलग से मिलती थी। लेकिन जो इंडियंस थे उनको सिर्फ इंडिया इंडिया की सैलरी मिलती थी, फॉरेन के कोई भी अलाउंस नहीं मिलते थे। तो एक सबसे बड़ा ये भी डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ा। और मिलिट्री कोर्स में मैं आपको राइफल वाला बता ही चुका हूँ, और राइफल वाला जो था उसका पैटर्न याद रखना, पैटर्न पूछ लिया जाता है, पैटर्न 1853 राइफल। और इसी के थ्रू हमें देखने को मिली थी सिपाही म्यूटिनी। और ब्रिटिशर्स के खिलाफ साजिश कैसे हुई थी ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
ये एक आपने ऐसे याद रखना है, रोटी ट्रांसफ़र होना शुरू हो गई थी। जैसे जब ये इन्होंने राइफल इंट्रोड्यूस करी और इस राइफल का विद्रोह हुआ, हमारे जो इंडियन मिलिट्री में थे और जो पुलिस में थे उन्होंने कहा कि हम ये राइफल को नहीं चलाएंगे, लेकिन ब्रिटिशर्स इस चीज़ को सीरियसली ले नहीं रहे थे। और जब एक बात, जब मतलब मान लीजिए कि अगर किसी भी चीज़ को ब्रिटिशर्स मान नहीं रहे हैं, तो यहाँ पर जितने भी मिलिट्री में लगे हुए थे इंडियंस और जो पुलिस में लगे हुए थे उन्होंने विद्रोह करना शुरू कर दिया। और विद्रोह कैसे करना स्टार्ट करा? रोटी ट्रांसफ़र के थ्रू। मतलब मान लीजिए कि एक पर्सन को यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस तरह से हम विद्रोह करेंगे और रोटी ट्रांसफ़र मतलब रोटी भी कुछ लिखा जा रहा है, फिर सेकंड पर्सन को ये दी जा रही है, फिर थर्ड पर्सन को, इस तरह से ये रोटी ट्रांसफ़र कर करके अपनी पूरी की पूरी रणनीति को समझा देते थे। अब ब्रिटिशर्स को ये समझ नहीं आ रहा था कि ये चल क्या रहा है। फर्स्ट टाइम ये नोटिस किया गया था गुरुग्राम में, आज की डेट में गुरुग्राम कहा जाता है, पहले गुड़गांव कहा जाता था। तो फर्स्ट टाइम जो यहाँ के डिस्ट्रिक्ट जो मतलब जो मतलब ब्रिटिशर्स की तरफ से देख रहे थे उन्होंने यहाँ पर नोटिस करा कि जो रोटी ट्रांसफ़र के थ्रू को, कोई ना कोई मैसेज को कन्वे करा जा रहा है। और वो मैसेज क्या था कि ब्रिटिशर्स के खिलाफ आने वाले टाइम में हम एक बहुत बड़ा रिवॉल्ट करेंगे क्योंकि इन्होंने हमारी बात नहीं मानी, ये ये राइफल्स को ये बंद नहीं कर रहे हैं। चलिए उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो इंट्रोडक्शन ऑफ एनफील्ड राइफल। अब यहाँ पर राइफल वाला जो पॉइंट है इसको थोड़ा सा और अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं और समझेंगे इस पॉइंट को अच्छे से। देखिए twenty second January 1857 first time ये रोटी ट्रांसफ़र वाला जो मैंने अभी आपको बताया, और ये इसका सबसे पहले विद्रोह कहाँ से स्टार्ट हुआ था? कैलकाटा से। कैलकाटा में एक जगह थी दमदम, यहाँ पर सबसे पहले इसका विद्रोह स्टार्ट हुआ, रिवॉल्ट बोले तो। उसके बाद मेरठ में, फिर बराकपुर में, देन अंबाला। तो ये रिवोल्ट बहुत ही तेज़ी से फैल रहा था और ब्रिटिशर्स को अभी भी लग रहा था कि नहीं ये कोई ऐसा बड़ी बात नहीं है। लेकिन जब बात धर्म के ऊपर आती है, रिलीजियस के ऊपर आती है, तो हमारे जो इंडियंस हैं वो बहुत सीरियसली ले लेते हैं इस मैटर को। और नाइन्थ मार्च को जब कुछ सोल्जर्स ने ये राइफल के ऊपर विद्रोह करा तो फर्स्ट टाइम ब्रिटिशर्स ने इस रिवॉल्ट को शांत करने के लिए बहरमपुर में कुछ सोल्जर्स को कोर्ट मार्शल कर दिया। ठीक है, तो ये याद रखना कि फर्स्ट टाइम कहाँ पर ब्रिटिशर्स ने कोर्ट मार्शल किया था, बहरमपुर ने। डेट हालांकि आप लोगों को ज़्यादातर याद नहीं रखनी, लेकिन फिर भी जो ये रिवॉल्ट है इसमें आप याद रखेंगे डेट्स भी। उसके बाद 29 मार्च को जो बराकपुर जगह है वहाँ पर मंगल पांडे ने विद्रोह कर दिया और मंगल पांडे को फांसी कब दे दी गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा, ये डेट आपने याद रखनी है 8 अप्रैल। और ये पहले हमारे देश के फ्रीडम फाइटर थे जिन्होंने जान गंवाई थी। अच्छा, एक क्वेश्चन आया हुआ था वन लाइनर एग्जाम में कि इलेवेंथ अप्रैल को किसको फांसी दी गई थी, तो आपने याद रखना है इनका नाम था ईश्वर पांडे। तो कंफ्यूज हो जाते हैं और यहीं पर ये आप एक मार्क्स गवा देते हैं मंगल पांडे को टिक मार्क करके। तो ये डेट याद रखना दोनों की, 8 अप्रैल एंड इलेवेंथ अप्रैल। अब ये जो रिवॉल्ट था इसको किस तरह से आगे लाया गया, टेंथ मई को देखिए, टेंथ मई को क्या हुआ, 80 जो सोल्जर्स थे वो यहाँ पर दिल्ली की ओर चले और दिल्ली दिल्ली चलो अभियान चलाया इन्होंने। सबसे पहला दिल्ली चलो अभियान ही ये टेंथ मई 1857 को चला था 85 सोल्जर्स के द्वारा। अब ये इनका कहना ये था कि अगर इन बिटवीन कोई भी यूरोपियन आएगा उसको हम काटते हुए मारते हुए चलेंगे। और यहाँ पर जो फर्स्ट कर्नल हुए जिनको इन्होंने मारा था, मैं नाम यहाँ पर भूल रहा हूँ, अभी बताता हूँ आपको। तो ये जाते हैं दिल्ली में मुगल्स के पास। अब इनको लगता है कि मुगल्स जब राज कर रहे थे, चाहे वो अच्छे थे या बुरे थे, लेकिन at least British East India Company से तो बहुत ही अच्छे थे, तो क्यों ना हम दिल्ली जाकर मुगल्स के जो लास्ट रूलर हैं bahadur_shah_jafar, उनके आगे अपनी बात रखें और उनको कहें कि जिल्ले लाही आप ही हैं जो हमें इस ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से निजात दिलवा सकते हैं, मतलब इनको आप भगा सकते हैं और हम आपके साथ खड़े हैं, बस आप यहाँ के राजा बनिए और दोबारा से जो मुग़ल ईरा था उसको लेकर आइए और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कैसे भी करके यहाँ से बाहर निकाल दीजिए। तो 85 सोल्जर्स ये पहुँचते हैं 11 मई के आसपास। यहाँ पर जो bahadur_shah_jafar होते हैं ये बुजुर्ग हो जाते हैं, सिक्सटी प्लस की इनकी एज होती है, तो इनको लगता है कि नहीं अब मैं कहाँ लीड करूँगा, और ये खुद ब्रिटिशर्स के अंडर ही होते हैं। तो लेकिन इनको कन्विंस कर लिया जाता है, इनको भी याद आता है कि हाँ हमारे जो एंसेस्टर्स थे उन्होंने काफ़ी अच्छे से रूल करा, बाबर से लेकर औरंगजेब तक तो पीक पे रहे हैं मुगल्स, है ना। तो ये मान जाते हैं और इनके जो सन होते हैं इनका नाम होता है मिर्जा जाहिरुद्दीन।
मैं दोबारा लिख देता हूँ, मिर्जा जाहिरुद्दीन। अब इनके पास कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं होता, लेकिन इनको बना दिया जाता है कमांडर इन चीफ। अब एक्सपीरियंस नहीं है और सबसे इम्पोर्टेंट पोस्ट दे दी इनको कमांडर इन चीफ की, और यहाँ से ही आप लगा लीजिए कि इस रिवॉल्ट को कैसे सक्सेस नहीं मिली। चलिए आगे देखते हैं। अब जो सिख, जो सिख कम्युनिटी थी वो उन्होंने हालांकि 1857 REVOLT में ज़्यादा ऐसा भागीदारी नहीं दिखाई, लेकिन एक फोर्ट था जो इन्होंने कैप्चर कर लिया था, गोविंदपुर फोर्ट या गोविंदगढ़ फोर्ट। और उसके बाद आपने याद रखना है जो लाहौर वाला एरिया था, यहाँ पर जब ये रिवोल्ट स्टार्ट होता है तो एक पर्सन थे, ये ब्रिटिशर्स के अंडर ही थे, मियान मीर। ये रिवोल्ट को शांत करवा देते हैं मियान मीर। तो लाहौर वाले एरिया में रिवोल्ट ज़्यादा तेज़ी से फैलता नहीं है। अब फोर्टीन्थ मई 1857 को आपने ये याद रखना पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जो गवर्नर ऑफ बंगाल होते हैं, सॉरी गवर्नर ऑफ बॉम्बे, और यहाँ पर आपने याद रखना है जो बर्मा वाला रीजन है और जो सिंगापुर वाला रीजन है। अब देखिए रिवोल्ट बहुत तेज़ी से फैल चुका है। जो ये जो सेंटर्स हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, मेरठ, दिल्ली, अंबाला, मथुरा, कानपुर, झांसी, लखनऊ, इलाहाबाद, फैज़ाबाद, गोरखपुर, जगदीशपुर, बारसली। तो ये जो एरिया थे जहाँ पर रिवोल्ट फैला और रिवोल्ट किसके द्वारा ये बेसिकली लीड करा गया था और किसके द्वारा कंट्रोल करा गया था यहाँ पे लिखा हुआ है। तो एक चीज़ ध्यान से समझिएगा, पूरे इंडिया में ये रिवोल्ट नहीं हुआ और उस टाइम ना तो कोई ऐसा जो कम्युनिकेशन सिस्टम था कि पूरे देश में इस रिवोल्ट की खबर दी जाए कि ऐसे ऐसे रिवोल्ट करना है हमें, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ से भगाना है। और जो यहाँ पर जो रिच लोग थे उनको लगा कि नहीं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाले ठीक हैं, ये जो लोग हैं यही गलत कर रहे हैं, है ना। तो हर हर यहाँ पर मतलब हर पर्सन का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, या फिर आप ऐसे समझिए कि every coin has two sides. तो कुछ Indians British East India company को सही मानते थे, जिनको फ़ायदा हो रहा था वो तो सही मानेंगे, है ना। और जो बॉम्बे वाला रीज़न है वहाँ पे रिवोल्ट हो ही नहीं रहा था, तो यहाँ पर जितनी इनकी आर्मी थी यूरोपियंस आर्मी, उसको बुलाया गया और ये यहाँ पर लीड कर रहे थे कैनिंग।
क्योंकि डलहौजी का टाइम पीरियड खत्म हो गया था 1856 में, मैंने आप, आपको बताया था। अब आर्मी बुला ली गई बॉम्बे से और साथ साथ बर्मा वाले रीजन से आर्मी बुला ली गई, यूरोपियन आर्मी, क्योंकि जो इंडियन आर्मी थी जो वर्क कर रही थी अंडर ब्रिटिश आर्मी, उन्होंने तो रिवॉल्ट कर दिया था। और साथ साथ जो सिंगापुर है वहाँ से भी आर्मी बुलाई गई। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखना, लॉर्ड डलहौजी ने अच्छा काम क्या किया था ब्रिटिशर्स के लिए कि इसने टेलीग्राफ को लॉन्च किया था, मतलब टेलीग्राफ को लेकर आया था ये। और टेलीग्राफ साथ साथ इसने रेलवे सिस्टम इंट्रोड्यूस करा था, फर्स्ट रेलवे भी इसके टेन्योर में चली थी। तो कम्युनिकेशन के साथ साथ इसने ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी बेहतर किया था और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाया ब्रिटिशर्स ने। जो गवर्नर ऑफ बॉम्बे है इनको टेलीग्राफ के थ्रू मैसेज किया कि अपने आपके पास जितनी आर्मी है उसको फटाफट भेजिए। और बर्मा यहाँ पर इन्होंने भेजा ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू यहाँ पर मदद मंगवाई गई। सिंगापुर इन्होंने लेटर भेजी, वहाँ से जितनी यूरोपियंस कंपनी के लोग थे या यूरोपियन सोल्जर्स थे वो भारत आए। तो और यहाँ आपको याद रखना है वन बाय वन, आपने ये अच्छे से याद रखना है कि मेरठ में कौन यहाँ पर लीड कर रहे थे, कदम सिंह, और इनको किसने कंट्रोल किया था, सोमपेल ने। उसके बाद दिल्ली में bahadur_shah_jafar, इनको कैप्चर कर लिया गया था और कैप्चर करने के बाद कहाँ छोड़ दिया गया था, रंगून। रंगून कहाँ पे है, म्यांमार। चलिए मैं आपको एक्सप्लेन करवाता हूँ अच्छे से, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर कानपुर वाला एरिया। अब हुआ क्या, ब्रिटिशर्स को लगा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, कि भाई अब यहाँ पर जो इंडियंस हैं वो हमारे लोगों को मार देंगे और इनको अपनी फैमिली को सिक्योर करना बहुत ज़रूरी था। तो इन्होंने बहादुर शाह, सॉरी, जो नाना साहिब थे कानपुर में, जो नाना साहिब थे उनके आगे रिक्वेस्ट करी कि आप हमारी मदद कीजिए, आगे चलकर हम आपको पेंशन या फिर जो हमने आपकी पेंशन बंद कर दी थी वो हम पेंशन दोबारा लगा देंगे, या आपको अच्छी खासी पोस्ट देंगे, हमने आपके जो आ, मतलब एंसेस्टर्स रहे हैं उनके साथ बहुत अच्छा बिहेव किया है। तो नाना साहिब यहाँ पर एग्री कर जाते हैं कि चलिए कोई बात नहीं, आपकी फैमिली को हम यहाँ पर प्रोटेक्ट करेंगे। अब नाना साहिब का वैसे नाम भी आपको पता होना चाहिए, धोंडू पंत। और 15 जुलाई के आसपास, मतलब 15 जुलाई तक नाना साहिब प्रोटेक्ट तो करते हैं, लेकिन फिर भी इतना ज़्यादा विद्रोह होता है, 200 के आसपास यूरोपियंस मारे जाते हैं। ठीक है, ये पॉइंट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे ही यूरोपियंस को समझ नहीं आ रहा होता कि भाई हम अपनी फैमिली को और अपने हम पर्सन्स को किस तरह से प्रोटेक्ट करें, तो ये आर्मी को बुलाना शुरू कर देते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया। तो 16 जुलाई को जो यूरोपियंस हैं वो कानपुर को कैप्चर कर लेते हैं। अब कानपुर को कैप्चर कौन करता है, यूरोपियंस की तरफ से कैंपबेल। और 16 जुलाई को जब कैप्चर करते हैं तो नाना साहिब यहाँ से भाग जाते हैं। अब नाना साहिब कहाँ भागते हैं, नेपाल में।
ये याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं लखनऊ। अब मैंने अभी आपको बताया था कि लखनऊ जो अवध वाला एरिया था वो आदिल शाह के कब्जे में था, आदिल शाह से एनेक्स करा लिया गया था। अब एनेक्स करवाने के बाद जो आदिल शाह की वाइफ थी बेगम हजरत महल, ये इस रिवोल्ट में शामिल होती हैं और ब्रिटिशर्स को बहुत ही मुंह तोड़ यहाँ पर जवाब देती हैं बेगम हजरत महल। और इनको भी किसके द्वारा कंट्रोल करा गया था? कैंपबेल के द्वारा। अब ग्वालियर वाला जो रीजन है इसको लीड कर रहे थे तांत्या टोपे। अब तांत्या टोपे का भी ओरिजिनल नेम आपको पता होना चाहिए, रामचंद्र पांडु पांडुरंग इनका नाम था। मैं यहाँ लिख देता हूँ रामचंद्र पांडुरंग। और तांत्या टोपे जो थे वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर ब्रिटिशर्स को एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस देते हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स इनको भी डिफीट कर देते हैं। लेकिन तांत्या टोपे यहाँ से भाग जाते हैं और भागने के बाद बुंदेलखंड के जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर छुप जाते हैं, या फिर आप पहाड़ी नहीं सॉरी जंगल वाले इलाके, जंगल वाले इलाके में छुप जाते हैं। और ये बाद में गुरीला वार्स के थ्रू ब्रिटिशर्स को कभी स्टेबल नहीं होने देते। गुरीला टैक्टिक्स होती हैं कि छुप के वार करना। ये मैंने आपको बताई थी जब यहाँ, हालांकि मैंने एंशिएंट डिस्कस नहीं कराई, एंशिएंट में आता है इसका जिक्र, चलिए कोई बात नहीं। गुरीला वार्स होती हैं जब आप छुप के वार करते हैं। तो अभी तक हमने पढ़ा पांडु रामलिंगन, रामलिंगन तक, मतलब तांत्या टोपे तक। उसके बाद झांसी की रानी, यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाता है। अब झांसी की रानी जो है वो बेसिकली झांसी को लीड कर रही होती है। अब यहाँ पर भी एनेक्स कर लेते हैं झांसी को ब्रिटिशर्स। क्यों एनेक्स कर लेते हैं? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के थ्रू, क्योंकि झांसी की रानी जो होती है उनका खुद का चाइल्ड नहीं होता। इनके हस्बैंड का नाम होता है राजा गंगाधर। ये विडो होती है राजा गंगाधर की, याद रखना, राजा गंगाधर राव। और जो झांसी की रानी होती है, मतलब ये जो रानी है या फिर इनका नाम मनु भी होता है, इनकी खुद की चाइल्ड नहीं होती, तो इनका अडॉप्टेड सन है, उनका नाम होता है आनंद राव। और ये झांसी को, झांसी के लिए लड़ती हैं ब्रिटिशर्स से, और इनकी हेल्प तांत्या टोपे भी करते हैं, लेकिन फिर भी ब्रिटिशर्स इनको भी हरा देते हैं। और इनको हराने वाले कौन है ब्रिटिशर्स या कंट्रोल करने वाले कौन है? ह्यूग्रोस। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। और सीज कर लेते हैं झांसी को, और रानी को बोलते हैं कि आप यहाँ पर सरेंडर कर लीजिए, लेकिन रानी जो है लड़ते लड़ते शहीद हो जाती है। खैर रानी कुछ समय के लिए ग्वालियर के फोर्ट में भी छुपती हैं, लेकिन बाद में जाकर ब्रिटिशर्स इनको मार देते हैं। लेकिन जो इनके बेटे होते हैं आनंद राव, उनको पेंशन देती है ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है। तो याद रखना आनंद राव को जो इनके बेटे होते हैं झांसी की रानी के, उनको पेंशन दी जाती है ब्रिटिशर्स के द्वारा। बहुत छोटे होते हैं, आपने देखा भी होगा मूवीज़ में या फिर सीरियल्स में, अपने पीछे अपने बेटे को बांध कर ये लड़ती हैं और कितना एक एक मतलब स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस देती हैं ब्रिटिशर्स को। तभी कहा जाता है कि वुमेंस को इक्वलिटी में लाना चाहिए और अगर यहाँ पर जिस पर कैपेबिलिटी होगी और वो कहीं ना कहीं एक अपने फील्ड में अच्छा करेंगे ही करेंगे। उसके बाद देखते हैं हम, एक जगह थी आरा, इसको लीड कर रहे होते हैं कुंवर सिंह। अब कुंवर सिंह की एज बहुत ज़्यादा होती है, ऐसा सेवेंटी फाइव प्लस इनको मान के चलिए, और लेकिन कुंवर सिंह ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक साल तक लड़ते हैं। और ये एरिया है बिहार, बिहार कुंवर सिंह बिहार, आरा या फिर बिहार मान लीजिए। और इनको आ, मतलब बहुत ही आ, मुश्किल हो जाता है ब्रिटिशर्स को हराना, एक साल तक ब्रिटिशर्स के साथ लड़ते रहते हैं। उसके बाद bahadur_shah_jafar के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, ये अरेस्ट कर लिए जाते हैं, रंगून भेज दिए जाते हैं। और bahadur_shah_jafar को ही कहा जाता है शहंशाह हिंदुस्तान। और इनको कंट्रोल कौन करता है bahadur_shah_jafar को, याद रखना, जॉन निकोलसन एंड हडसन। अच्छा, ब्रिटिशर्स का जो मेनली रीज़न रहा ये रिवोल्ट को जीतने में या फिर रिवोल्ट को शांत करने में, तो यहाँ पर कुछ इंडियंस ने ही ब्रिटिशर्स की हेल्प करी थी। जैसे आपको मैं बताता हूँ, नाना साहिब जो थे वो पेशवा थे, पेशवा के बेटे थे, हालांकि नाना साहिब भी अडॉप्टेड चाइल्ड थे पेशवा के। अब नाना साहिब जो लास्ट पेशवा के जो अडॉप्टेड चाइल्ड थे, अब आपको मैंने बताया था मराठास में कि पेशवा और होलकर की कभी बनती नहीं थी। अब यहाँ पर जहाँ पर होलकर पेशवा की तरफ से विरोध होगा तो होलकर उसका विरोध ही करेंगे। तो होलकर किसका साथ दे रहे थे? ब्रिटिशर्स का। एक ग्वालियर के मानसिंह थे, ये भी किसका साथ दे रहे थे? ग्वालियर के मानसिंह, ये भी बेसिकली ब्रिटिशर्स का साथ दे रहे थे। हैदराबाद के निजाम, ये तो हमेशा से ब्रिटिशर्स की तरफ थे। आ, सलार जंग हैदराबाद के निजाम, तो ये सभी की सभी ब्रिटिशर्स की तरफ थे, ठीक है। उसके बाद सिख रूलर ने एज सच यहाँ पर अपना कंट्रीब्यूशन दिया नहीं। अगर सिख साथ में होते तो कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलती और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या पता ये रिवोल्ट में हा, ये हार ही जाते ये रिवोल्ट। और उसके बाद ग्वालियर के एक दिनकर राव थे, उन्होंने भी ब्रिटिशर्स का ही साथ दिया। और जो जमींदार थे जो अच्छे रैंक्स पर थे, जैसे रेलवे के रैंक पे, या फिर मान के चलिए जो एजुकेटेड थे, जिनको ब्रिटिशर्स की तरफ से अच्छी जॉब ऑफर करी गई थी और जो अच्छा खासा यहाँ पर बिजनेस चलाते थे, वो भी किसकी तरफ थे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से थे। इसी वजह से ये सारा का सारा जो रिवोल्ट था उसको ब्रिटिशर्स ने शांत करवा दिया। अब शांत करवाने के बाद यहाँ पर हम देखते हैं, ये मैंने रीज़न आपको बता दिए, फेलियर ऑफ रीज़न आप पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद कॉन्सिक्वेंसेस क्या बने, लास्ट में जाके हमें ये भी पता होना चाहिए। और अच्छा, एक ये भी याद रखना कि इस पूरे के पूरे रिवोल्ट में ना कोई एक लीडर नहीं था। जैसे हम कहते हैं ना कि अगर वार होती है तो वार में अगर एक लीडर हो, चाहे उसके पास कितनी भी विशाल सेना हो, लेकिन अगर एक लीडर है तो उसके अंडर अगर चल रहा है तो कहीं ना कहीं ये वार जीतना आसान होता है। अब यहाँ पर कानपुर से कोई और लीड कर रहा है और मेरठ से कोई और लीड कर रहा है, अम्बाला से कोई और लीड कर रहा है, हरियाणा में भी बहुत जगह हुआ था, और इधर दिल्ली में कोई और लीड कर रहा है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न हुआ कि एक लीडर नहीं था, और एक लीडरशिप के अंडर अगर होता तो शायद ये रिवोल्ट सक्सेसफुल हो जाता। और प्रॉपर ऑर्गेनाइज नहीं था, कहीं पर किस डेट को शुरू हो रहा है और कहीं पर किस डेट को शुरू हो रहा है, और एक मास सपोर्ट इनको मिला नहीं पूरे भारत में, मतलब आधा भारत तो जानता ही नहीं था कि कहीं रिवोल्ट भी हो रहा है। हालांकि पता होगा लेकिन उनको रिवोल्ट से लेना देना नहीं होगा, जैसे मैंने भी आपको बताया। चलिए अब देखते हैं कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या हुए। जब ये पूरा का पूरा रिवोल्ट हुआ, इसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सारी की सारी पावर ले ली गई, और पावर कहाँ शिफ्ट कर दी गई, क्वीन ने ये पावर ब्रिटेन गवर्नमेंट को दे दी। अब मतलब यहाँ से कंपनी का रूल ख़त्म हो जाता है और क्राउन रूल स्टार्ट हो जाता है। और क्वीन के द्वारा क्या कहा गया कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को हटा देंगे, एंड साथ साथ यहाँ पर जो इंग्लिश है इसको मैंडेटरी नहीं करेंगे, जो मेन कॉज थे। अच्छा, मैं आपको इंग्लिश के ऊपर फैक्ट बताना भूल गया, ये ध्यान रखना, जो मुस्लिम्स थे ना वो फ़ायदा उठाते थे यहाँ पर पर्शियन लैंग्वेज का। अब इनको ही पर्शियन लैंग्वेज आती थी। अब बड़े बड़े कोर्ट्स में या फिर जो ब्रिटिशर्स के द्वारा जो ऑफिस होते थे, गवर्नमेंट ऑफिस, जहाँ पर जो पर्शियन लैंग्वेज चलती थी, इसके लिए मुस्लिम्स को अपॉइंट करते थे। और इन्होंने यहाँ पर कन्वर्ट कर दी थी, मतलब पर्शियन की जगह यहाँ पर इंग्लिश को प्रेफरेंस दी थी ब्रिटिशर्स ने, तो मुस्लिम्स की जो पोस्ट है वो छीन ली गई और मुस्लिम्स को यहाँ पर एक अलग ही गुस्सा आ गया। मुस्लिम चाहते थे कि भाई इनको ब्रिटिशर्स को हटाएं और दोबारा से पर्शियन लैंग्वेज को यहाँ पर लाया जाए और हमारी जो पोस्ट है वो हमें वापस मिले। तो ये भी एक पॉइंट आपने याद रखना है, इसको आप रिलीजियस में याद रख सकते हो या फिर सोशल इश्यूज में याद रख सकते हो, सोशल कॉज में। और चलिए मैं आपको बता रहा था, तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हटा दिया और साथ साथ यहाँ पर जो जो भी बेसिकली जिसकी वजह से रिवोल्ट हुए थे, रिलीजियस इंटरफेरेंस जो क्रिश्चियंस कन्वर्ट करे जा, मतलब क्रिश्चियंस में कन्वर्ट करा जा रहा था, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर रोका गया। और जितने भी सब्सिडरी अलायंस में यहाँ पर चेंजेस करने की बात करेगी, मतलब जिस वजह से ये रिवोल्ट हुए थे इसके ऊपर एक बहुत ही अच्छे से डिस्क्राइब करा गया क्वीन के द्वारा कि इंडियंस जो हैं वो ब्रिटिशर्स की तरह हैं, अब उनके साथ कोई भी ऐसा जायती नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर आप खुद देखिए कि सभी के सभी जो रूल्स हैं वो पास करे जा रहे हैं लंदन से, मतलब रूल तो पहले भी यही चला रहे थे, ये तो एक ऐसा पपेट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू वर्क कर रहे थे, क्योंकि रानी ने तो इनको परमिशन दी थी कि आप जाइए 1600 के नियर अबाउट जाकर ईस्ट में आ, मतलब इंडिया वाले रीजन में जाकर व्यापार कीजिए। और ये जब व्यापार करने आते हैं तो फिर धीरे धीरे ये व्यापार करते करते यहाँ पर राज करना स्टार्ट कर देते हैं 1773 के बाद। तो सारा ये जो जो बेसिकली डिसीजन किसके लिए लिए जा रहे हैं, ब्रिटिश गवर्नमेंट ही तो यहाँ पर डिसीजन ले रही है। लेकिन हमारे इंडियंस को लगा कि नहीं, यहाँ पर जो British East British East India Company है वही गलत है और जो क्राउन रूल है मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो सही है। तो लेकिन बाद में हमें जाकर पता लगेगा 1947 में जब हमारे देश को आज़ादी मिलेगी और 1858 से लेकर 1947 के बीच में जो जो चीज़ें होंगी उसमें हमें पता लगेगा कि नहीं, गंगाधर ही शक्तिमान है। तो चलिए ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में मतलब नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करवाऊंगा अच्छे से। Thank you so much. Hopefully आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel पर, और हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए। जितनी भी अभी तक सेशंस की पीडीएफ है वो आपको वहीं पर मिलेंगी और आपके जो भी डाउट्स होते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। और कोई भी क्वेश्चन हो, लाइक एज history का हो, polity का हो, इकोनॉमिक्स का हो, अगर आपका कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.